फ्रेंड्स, इसमें देखेंगे हम triangles के बारे में। triangles को कैसे काउंट करते हैं, ये कॉम्पिटिटिव आपके पुलिस के या बैंक के और ssc के और U P P C S, Bihar P C S, P C S के, सिविल सर्विसेज के एग्जाम्स में reasoning के क्वेश्चंस में काफ़ी आता है। तो चलिए हम इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख रहे होंगे यहाँ पर ट्राइंगल है। आ, ये वाला जो ट्राइंगल है वो सबसे ईजी है। आप इसे करेंगे तो ये बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं करेगा क्योंकि ये हमें पता है वन है। ओके, तो चलिए हम आगे देख लेते हैं। ओके, अभी देखिए ये जो नेक्स्ट वाला हमारा है, इसमें हम इसको ट्रायंगल को कैसे काउंट करेंगे। One two three and four. So इसको हम ऐड कर देंगे, ठीक है। One plus two plus three plus four. तो अगर हम इन सब सभी को प्लस करते हैं तो क्या आएगा, फोर प्लस थ्री सेवन हो जाएगा, एट नाइन एंड ये टेन। तो ये कितने triangles हो जाएंगे, ये हो जाएंगे टेन triangles. ओके, इतना सिंपल है ये ये हो जाएंगे टेन triangles. इसी तरह से हम नेक्स्ट वन करते हैं, बहुत इजी है इसको करना। अब देखिए इसमें एक लाइन है। ओके, तो हम यहाँ से काउंट करते हैं, one two three four. Obviously हमने पहले फोर ऐड किया था तो ये आपका हो जाएगा कितना, टेन। ओके, ऊपर वाला देखते हैं, one two three and four. ठीक है, ये भी आपका कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा टेन। इन दोनों को हमें करना क्या है, प्लस। ओके, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका टोटल ट्वेंटी। ओके, ये हो जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी, ये हो जाएगा आपका आंसर। इसके बाद में आ जाइए, ये इतना ही सिंपल है, आपको केवल काउंट करते आना, उसी को ऐड करना है। आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप एग्जाम में इतना टाइम भी नहीं लगाएंगे। यहाँ पे भी हमें सेम करना है, वन टू थ्री फोर, और ये जो लाइन है इसके ऊपर वाले को भी सेम ही हमें काउंट करना है, one two three and four. देखिए इस वाले में कोई स्क्वायर भी नहीं करना पड़ रहा है, बहुत सिंपल trick है, one two three and four. तो इनको अगर हम ऐड करें, इसको और इसको, इन तीनों को हमें क्या करना है, ऐड करना है। ओके, क्या करना है, ऐड करना है। तो ये हमें पता था टेन आएगा, कितना आएगा, टेन, सॉरी ठीक है, ये आएगा टेन और ये भी आएगा टेन और ये भी आएगा टेन। तो तीनों को अगर हम ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये टोटल हो जाएगा आपका थर्टी। मीन्स इसके अंदर ट्राइंगल जो है वो थर्टी triangles हैं। I hope ये वाली ट्रिक आपको बहुत इजीली समझ आ रही होगी। अब ये ये वाला क्वेश्चन आ चुका है, देखिए आपको पुलिस में, ssc में, बैंक में और इसके बाद में आपका upsc के जो पेपर्स होते हैं और सिविल्स के उसमें भी आता है और स्टेट सिविल्स में भी आता है। चलिए हम इसे पहले कर लेते हैं। One two three and four. Four का आपको मालूम है, फोर वाले का हमें पता है टेन आता है। उसके बाद में यहाँ देखिए ये वाली जो लाइन है ये हाफ है, है ना, तो ये हो जाएगा वन एंड टू, तो इसका आपका कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपको थ्री। इनको ऐड करेंगे तो कितना आएगा, थ्री आएगा। ठीक है, ये ले लेते हैं दोबारा, थ्री क्लियर नहीं था। अब हम नीचे देखते हैं, नीचे भी तो ये एक पार्ट हो गया, फिर वन टू, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री और ये हो गया फोर। ठीक है, इसको ऐड करेंगे तो कितना आएगा, टेन आएगा। ओके, अब इन तीनों को अगर हम जोड़ दें, टेन प्लस टेन प्लस और थ्री, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री, सॉरी यहीं कर देते हैं, ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। ये क्यों पार्ट था, क्योंकि यहाँ पे ये जो लाइन पे यहाँ ऊपर डिवाइडेशन दिया है तो एक पार्ट हमारा ये हो गया, एक पार्ट ये हो गया और एक पार्ट ये हो गया। इस तरह से ये वाला जो ट्रायंगल तीन पार्ट में डिवाइडेड है। ठीक है, तो I hope आप लोगों को समझ आया होगा। वीडियो बहुत इजी है, सब्सक्राइब our channel और लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। बहुत सिंपल है, चुटकियों में सारी ट्रिक्स आपको बताई जाएंगी, कुछ भी नहीं करना है, नंबर लिखने या काउंट करना है, कितना भी कॉम्प्लिकेटेड ट्रायंगल हो उसमें केवल आपको सिंपल यही करना है, कोई स्क्वायर की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और अगर आपको इसमें भी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। Till then bye, next video में मिलते हैं।